कि बी ऐससी पेपर लिख में सरगना समय पांच गिरफ्तार देखें यहां पर सरगना समय पांच लोग को गिरह दारी हुई है इश्के अनुशार तो देखेंगे सिक secular मोतिहारी के इसकूल से वाइरल हुआ था प्रश्ण पत्र सिख्षक धराय पांच लोग गिरफतार हैं क्या है कैसे है जानेंगे और इन सवालों के जवाब में जुटी है खांगालने में जुटी यानि आर्थिक अपराद इकाई की टीम जुटी है किन-किन सवालों को सबसे पले सवाल ज लेकर कैसे गया में केंदर के किन-किन सिख्षक या सममन्दी का संलिपतिता है या मिली भागीत बहगगिता यह इसको लेकर दूसरा प्रसुन उनके अंजर क्या है जिस ब जिघ्रति पाफम पत्र ब्यजा था हुद से diving का क्या इंतिजाम किया था क्या विवस्ता रखा था क्यों स्वल्प कर रहा था क्या कंडिशन था इन सारे चीज को जानेगे तिसरा है परिश्चा केंदर से पेपर का फोटो भेजने वाला या कहां भेजे गए उत्तर वापस संबनित परिक्षार्ती तो कैसे पहुँचा ये सब कुछ ये खंगाला जा गया है कि जो ये बच्चा भेजा था वह इसका मकसद क्या था किन-किन को लाब पहुचाना था क्या करना था कैसे करना था एटूजेट जनकारी आपको यहां मिल जाएगा तो इसमें देखेंगे अभी इसकी जवाब में जुटी हुई है इसकी खोज विंद चालू है एए यूँ के टीम के द्वारा एओ यूँ के टीम के द्वारा खोज जारी है यानि कि आर्थिक अपरादी कहीं के द्वारा यह खोज जारी है चलिए देखिये बिहार करमचारी चैन यानि बी एससी के अस्तर से आयोजी तिरती असनातक अस्तर ये संजुक्त प्रती योगी प्रिक्षा प्ररंबिक पेपर मामले का मुख अभ्यूक्त अजय कुमार को गिरफता गिरफतार कर लिया गया है वह शुपौल का रहने वाला है और उसने बताया कि वाड नमर से वाड जानी पत्ना मोतिहारी आरा और सुपौल से चार अन आरोपी उसके भाई समेत को गिरफतार उठाया गया है पत्ना के खेमनी चोक से जीतु पस्वान नमक युवक को पकड़ा गया सभी अभ्यूक्त से ई ओ यू गहन पुस्ताच कर रही है इसमें कई अहम लोगों के नाम स सामने आने की संभावना है दूसरे दिन भी यहीं उपलब्धी हासिल हुई जांच में यह भी शाप हो गया की प्रशनपत्र मोतिहारी इस्तित सांती निकेतन जुबली स्कूल परिक्षा केंदर से लिख हो गया था इस स्कूल के सिक्षक जोती को हिरासत में ले लिया गया वह अस्थानिय गैतरी नगर मुहले का रहने वाला है जिस कमरे में वह प्रिक्षक था उसी कमरे से प्रशनपत्र लिख होने की असंका है गिरापतार सरगना अजय का इसी परिक्षा के अंदर पर पहली पाली में सेंटर था वह सेंटर कुछ कर्मियों की मिली भगत से मुब किसी ने ट्रांसफर किया था उसी के द्वारा पेपर वाइरल होने की संभावना है फोटो घीचने के बाद प्रशनपत्र को आरा सहित कुछ अन जीलों के अव्यूक्त को भेजा गया था फिलहाल ये सभी फरार चल रहे हैं उनकी तलासी तलास में ई यूके ने सनीबार को कई शहरों में दरजन भर संस्थानों में दे रात तक छापे मारी की देखिए ये क्या है आप चानेंगे समझेंगे ये इसमें बताया गया है कि जो भी अव्यूक्त गिरफतार हुए उन्होंने जैसे जैसे बताया जिस तरीका से समझाया उसी तरीका से आर्थिक मोतिहारी में कई संस्थानों पर सपमारी की इसके अलावा पटना के ख्यमनी चौक के रहने वाले बच्चू पस्वान के पुत्र जीतू पस्वान को गिरफतार किया जीतू का परिक्षा केंदर पूर्णिया में था जीतू के एक हाथ में टेप से सटा तीन इंच लंबा औ और एक इंच चोड़ा हाइटेक बुलूटूट डिवाइस पुलिस ने ब्रामत किया पूर्णिया सदन स्ट्रेंग कुमार सरोज ने बताया कि मरगा थाना में जीतू के खिलाफ ब्राइट करियर एसकूल की प्रिंस्पल रीमा सरन ने मामला दर्ज कराया माना जा रहा है कि जीतून भी इसी गैंग का हिसा है हलाकि पुछताच पूरी होने के बाद ही टीम नतीजा पर पहुंचेगी आगे आते हैं आगे देखिए कई वाट्सप गुरूप रड़ार पर प्रस्न पत्र को हाई कई वाट्सप एप गुरूप में तेजी से वाइरल किया गया है और इ गुरूप के एड़ीन पर करवाई हो सकती है खंगाले जा रहे हैं मुबाइल अब यहां पर देखिए गिरफतार आरोपियों के मुबाइल फोन खंगाले जा रहे हैं मुख अव्यूक्त समयत एक अन्य ने अपने मुबाइल को रिसेट कर सभी डिटेल को डिलीट कर दिया इसे फिर से रिट ड्राइब करके सभी डाटा को परतार की जाएगी इसके लिए साइबर विसेशगों के टीम काम में जूटी है देखिए जो भी गलत करेंगे उन जरूर पकड़े जाएंगे और पकड़े भी जाएं ताकि आम विद्यार्थी को संतुष्टी मिले आम लोग कहां से ब्यवस्ता करते हैं कैसे होता है अब यहां पर देखिए यही लड़का है खेमनी चवका और देख सकते हैं पांच सरंगना अभी लगतार जाच जूड़ी हुई है देखिए कब तक इस पर कुछ ठोस कदम आता है कुछ ठोस जनकारी आता है तो आप लोग एक